हेलो बच्चों, डीएलएड second semester के ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। ऑनलाइन क्लास के अंतर्गत हम पिछले वीडियो में आपको प्रकृतिवाद और आदर्शवाद के बारे में बता रहे थे। इस वीडियो के अंतर्गत हम प्रयोजनवाद के बारे में चर्चा करेंगे। तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं प्रयोजनवाद के बारे में। प्रयोजनवाद यहाँ हमने लिखा हुआ है, प्रयोजनवाद अंग्रेजी के प्रेग्माटिज्म शब्द का हिंदी रूपांतरण है। यह ग्रीक भाषा से, यानी कि ग्रीक शब्द या यूनानी शब्द के प्रेग्मा से इसकी उत्पत्ति हुई है। तो ये आपका प्रश्न बनता है कि प्रयोजनवाद की उत्पत्ति किससे हुई है? तो आप कह सकते हैं कि प्रेग्मा शब्द से इसकी उत्पत्ति है, जिसका अर्थ होता है क्रिया या कर्म। यहाँ हमने बताया भी है कि इसका अर्थ होता है क्रिया या कर्म। तो आपने देखा कि प्रयोजनवाद को अंग्रेजी में प्रैग्माटिज्म कहते हैं और यह उसका अंग्रेजी शब्द है, इस, इसी का अर्थ होता है प्रयोजनवाद। और इसकी उत्पत्ति किससे हुई है? प्रेग्मा से, जिसका अर्थ होता है क्रिया या कर्म। इसको हम अनेक नामों से जानते हैं। यह सिर्फ प्रयोगवाद के नाम से नहीं जाना जाता है या प्रयोजनवाद के नाम से नहीं जाना जाता है। इसको फलकवाद कहते हैं, प्रयोजनवाद कहते हैं, क्रियावाद कहते हैं, अनुभववाद कहते हैं, करणवाद कहते हैं या उपयोगितावाद कहते हैं या व्यवहारवाद भी कहा जाता है। ये तो आपका बस प्रयोजनवाद के बारे में हम अध्ययन करते हैं तो इसके बारे में बताया जाता है, लेकिन यहाँ अलग-अलग नामों का भी प्रयोग किया गया है। अगर इसमें से कोई भी एक वाद पूछा जाता है तो ये समझ जाइएगा कि प्रयोजनवाद के ही बारे में पूछा जा रहा है या उसी के बारे में कहा जा रहा है। इसका अर्थ भी आपको बता दिया गया। इसके लिए एक अलग शब्द का भी प्रयोग किया जाता है, यानी कि कुछ लोगों का, कुछ विद्वानों का मानना है कि प्रयोजनवाद या प्रैग्माटिज्म की उत्पत्ति ग्रीक से ही हुआ है, यूनान या ग्रीक, यहाँ भी ग्रीक शब्द से ही इसकी उत्पत्ति के बारे में बात की जाती है कि इसकी उत्पत्ति ग्रीक शब्द से ही हुआ है। लेकिन वह शब्द क्या है? प्रैग्माटिकोस। प्रैग्माटिकोस यह शब्द ग्रीक भाषा है। तो इसकी उत्पत्ति, उत्पत्ति यानी प्रैग्माटिज्म की उत्पत्ति प्रैग्माटिकोस से माना जाता है, यानी कुछ का मानना है, सबका नहीं, सबका तो प्रैग्मा से ही माना जाता है, जिसका अर्थ होता है, प्रैग्माटिकोस का अर्थ होता है व्यवहारवाद, इसीलिए इसको व्यवहारवाद के नाम से भी हम जानते हैं। तो ये देखिए दो बार, दो चीज़ें हमने आपको बता दिया कि इसको दो तरह से लोग पूछ सकते हैं, या प्रैग्माटिकोस भी आ सकता है, प्रैग्मा भी पूछा जा सकता है, लेकिन संभवतः आपको फर्स्ट वाला ही ध्यान में रखना है।
इसके अब जनक के बारे में बात करते हैं। तो इसके जन्मदाता कौन है? तो विलियम जेम्स। विलियम जेम्स एक दार्शनिक हैं। इन्होंने ही प्रयोजनवाद को के बारे में बहुत ज़्यादा बातें की है, इसीलिए इन, इसके जन्मदाता के रूप में इनको जाना जाता है। इनके जन्म और मृत्यु के बारे में हमने यहाँ लिख दिया है कि 1842 ईस्वी में इनकी जन्म हुई थी और ये 1910 ईस्वी में इनकी मृत्यु हुई थी। इसके अन्य जो प्रवर्तक हैं, प्रवर्तक John Dewey, John Locke, Schiller, इनका नाम आता है, जिसमें जॉन डीवी के बारे में माना जाता है कि इसके सबसे बड़े प्रवर्तक रहे हैं। प्रयोजन इस प्रकार से देखें कि प्रयोजनवाद क्या है। अब एक हम सामान्य शब्दों में बता दें आपको, सामान्य शब्दों के बारे में बात की जाए तो प्रयोजनवाद वह है जो व्यवहारिक जीवन को, की सत्यता को अपनी प्रेरणा का केंद्र बिंदु मानता है। प्रयोजनवाद व्यवहारिक जीवन को ही अपना लक्ष्य बनाता है और जो वस्तुएँ व्यवहार में नहीं होती है या प्रयोग में नहीं होती हैं, उन वस्तुओं को वह कोई भी महत्व नहीं देता है। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि प्रयोजनवाद या विचारवाद वह है जो क्रियाओं, वस्तुओं, सिद्धांतों तथा नियमों की सत्यता को मानता है और समय, परिस्थिति एवं देश काल के अनुरूप इसमें परिवर्तन होता रहता है। यानी कि यह एक समान नहीं रहता है, यह समय के अनुसार बदलता रहता है। एक हम आपको उदाहरण के तौर पे बता रहे हैं कि जैसे हम दूध के बारे में बात करें, दूध आपका मान लीजिए प्रयोजन है, तो दूध से क्या होगा, दही भी बन जाता है, मक्खन भी बन जाता है और उससे घी भी निकलता है। तो क्या है, एक ही वस्तु से वो अलग-अलग समय में अलग-अलग प्रयोग के रूप में किया जा सकता है कि जैसे दूध हुआ, फिर दही हुआ, फिर मक्खन हुआ और उसके बाद से घी उससे निकल गया। क्या है कि वो अलग-अलग समय में अपने अलग-अलग व्यवहारों को प्रदर्शित करता है। वही चीज़ यहाँ प्रयोजनवाद है कि प्रयोजनवाद मनुष्य के एक स्वभाव के बारे में है जो हर समय हर परिस्थितियों के अनुसार बदलता रहता है। वैसे तो माना जाता है कि प्रयोजनवाद आधुनिक है, लेकिन यह आधुनिक नहीं है। इसके बारे में कुछ विद्वानों का यह मानना है कि जब मनुष्य की उत्पत्ति पृथ्वी पे हुई थी और वह अपने समस्याओं के बारे में जानने लगा था, अनुभव करने लगा था और उन समस्याओं का हल या निदान करने के लिए अपने व्यवहार में यानी कि रोज़ के नियम के जीवन में कुछ न कुछ परिवर्तन लाता था, तो वही उसका व्यवहारवाद था। यह प्राचीन समय की बात है और प्राचीन समय से ही यह प्रयोग में लाई जाती है, क्योंकि इसको आज आधुनिक समय में बहुत ज़्यादा विशेष महत्व दिया गया है। अगर हम बात करें कि प्रयोजनवाद का प्रयोग सबसे ज़्यादा कहाँ होता है, तो इसका प्रयोग सबसे ज़्यादा अमेरिका में किया जाता है कि अमेरिका के अंतर्गत प्रयोजनवाद का बहुत विशेष प्रयोग किया जाता है। तो ये आपका प्रयोजनवाद था। इसकी परिभाषाओं के बारे में आप जान लीजिए।
विलियम जेम्स, जो कि इसके जन्मदाता हैं, इनके बारे में हमने लिखा है कि विलियम जेम्स जो हैं प्रयोजनवाद के बारे में कहते हैं कि प्रयोजनवाद मस्तिष्क का एक स्वभाव है, यह एक अभिवृत्ति है एवं विचार और सत्य की प्रकृति का सिद्धांत है। यह इनके अनुसार मानना है कि प्रयोजनवाद मस्तिष्क, मनुष्य के मस्तिष्क का एक स्वभाव है, एक विचार है, जो उसकी अभिवृत्ति और विचार से ही उसकी सत्यता सिद्ध होती है। कोई ज़रूरी नहीं है कि आज जो सत्य है आने वाले समय में ही वह सत्य हो, और जो आज असत्य है वो आने वाले समय में उसकी सत्यता सिद्ध नहीं की जा सकती है, ऐसा नहीं है। तो यही क्या है? तो यही प्रयोजनवाद बताता है, व्यवहारवाद बताता है कि जो वर्तमान समय में हमारे साथ जैसा हम अनुभव करते हैं, जैसा हम विचार करते हैं, जैसा हम कार्य करते हैं, तो वही हमारा प्रयोजनवाद है। रस्क के अनुसार देखिए, प्रयोजनवाद उस नए आदर्श एवं विकास का एक चरण है, एक चरण है जो आध्यात्मिक तथा व्यवहारिक मान्यताओं में सामंजस्य उत्पन्न कर सकेगा। इसने रस्क ने बताया है कि प्रयोजनवाद उस नए आदर्श के विकास का एक चरण है जो आध्यात्मिक तथा व्यवहारिक मान्यताओं में सामंजस्य उत्पन्न कर रहे हैं, यानी कि व्यवहारिक और आध्यात्मिक के बीच का ये जो कड़ी है उसके बीच सामंजस्य उत्पन्न कर सकता है। रास के अनुसार बताया गया है, रास यह भी एक दार्शनिक है और शिक्षाविद भी हैं, तो इनका मानना है कि प्रयोजनवादी वस्तुतः एक मानवतावादी दर्शन है जो यह मानता है कि मनुष्य कार्य करने में अपने मूल्यों का सृजन करता है एवं सत्य अभी निर्माण की अवस्था में है और अपने स्वरूप का कुछ भाग भविष्य के लिए छोड़ता है। हमारे सत्य में मनुष्य निर्मित वस्तु है। तो ये क्या है? प्रयोजनवाद। प्रयोजनवाद के बारे में आपको बता दिया गया कि प्रयोजनवाद क्या है, इसकी उत्पत्ति कैसे हुई है और इसकी परिभाषाएं क्या है, इसके जन्मदाता कौन है, इन सब के बारे में बताया गया है। तो उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा कि प्रयोजनवाद है क्या। जो मनुष्य अपने व्यवहार में जो क्रियाएं करता है, जो कार्य करता है, वही उसका प्रयोजनवाद है। प्रयोगवाद में मनुष्य के द्वारा किया जाने वाला कार्य, यानी कि जो वर्तमान समय में किया जा रहा है, किया जाने वाला कार्य ही सफल माना जाता है, वही सत्य है और यह विभिन्न परिस्थितियों में परिवर्तित होता रहता है। और यह नहीं है कि इसमें आ, किसी एक शक्ति को विशेष माना जाता है, ऐसा नहीं है। यह माना जाता है, जैसे हम अगर आदर्शवाद के बारे में बात करें तो आदर्शवाद में एक आध्यात्म शक्ति को माना जाता है कि एक ऐसी शक्ति है जो हमारे पूरी पृथ्वी को नियंत्रित करती है। लेकिन प्रकृतिवाद क्या है? प्रकृति को मानती है। और आदर्श प्रयोजनवाद क्या करता है, व्यवहारवाद क्या कहता है कि नहीं, यहाँ अनेक तत्वों से निर्मित होके ये जो पृथ्वी बनी है, मनुष्य बना हुआ है, यह अपने व्यवहारों को किस तरह से संचालित करता है, यही यहाँ पे बताया गया। तो उम्मीद है यह आपको समझ में आ गया होगा। इस वीडियो के अंतर्गत इतना ही। अगले।